अलोई स्टूटेंस वर्कम बैक टो मैं चैनल एलेर्णिंग अकाउंट्स इन लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चिन नमर फिफ तक सारे क्वेश्चिन साफ कर दिये थी इस वीडियो में हम क्वेश्चिन नमर शिक समझेंगे इसमें क्या लिखा हुए देखे ए बी और सी टीन पार्टनर्स है जिनका प्रॉफिट शेरिंग रेश्ट है एक्वाली शेरिंग प्रॉफिट लॉसस इक्वाली डे अग्री टीफ एक्वाल शेर उन्होंने डी को एड्मिट किया अपने फॉर्म में फॉर इस पॉर्पस गुडविल इस वी वैलूट एक थ्री एर्स प बन पॉइंट दिया हुए अग्यास्मेंट का बहुत सिंपल क्वेश्चेन है यह बहुत से बच्चों का शायद वह भी गया होगा सबसे पहले हम सारे यह का प्रॉफिट लिए प्रॉफिट लेंगे प्रॉफिट एन लॉस तूसंट थर्टीन का प्रॉफिट दिया हुए 60,000 2014 का प्रॉफिट दिया हुए 1,50,000 2015 का देखिए लॉस दिया हुए लॉस को हम ब्रैकेट में शो करते हैं 2016 का प्रॉफिट दिया हुए 2,00,000 और 2017 का प्रॉफिट दिया हुए 1,85,000 यह हो गया अब हम एग्जेस्मेंट देखेंगे और 1 अक्तूबर 2016 अब कम्प्यूटर कोस्टिंग 40,000 बस पर्चेस एंड डेबिटेट तो ऑफिस एक्सपेंस इस पर्सेट की इंट्री ऑफिस एक्सपेंस अकांट में हो गई है तो इसमें हम एड कर देंगे प्रॉफिट में पर्स्ट ऑक्तूबर 2016 लिखा हुआ है यह तो देखें फाइनिशल यह कित्ता होता है 2016 1st April 2017 31st March फाइनिशल यह के एंड में हम इंट्रीज करते है तो इसकी इंट्री हम 2017 में करेंगे ठीक कितने का कम्प्यूटर पर्चेस किया गया तो 40,000 का यहां लिखेंगे add computer purchase 40,000 और उस पर depreciation भी लगा है तो depreciation उस पर हम calculate करेंगे 40,000 into 1st October गो computer purchase हुआ October, November, December, January, February and March 6 month computer use हुआ 6 upon 12 and rate दिया हुए 25%, 25 upon 100 यह हम calculate करेंगे, यह हो जाएगा 5000 depreciation हम less करते हैं यहां लिखेंगे less depreciation bracket में शो करेंगे 5000 और कोई adjustments नहीं दिये हुए तो अब हम इसे total कर लेंगे, यह हो जाएगा 60,000 यह हो जाएगा 150,000 यह हो जाएगा bracket में 20,000 2,00 and यह 1,005,000 प्लस 40,000 माइनस 5000 यह हो जाएगा 2,0020,000 हो गया, यह हमारा profit and loss अब हम average profit calculate करेंगे, तो average profit का formula क्या होता है total profit upon number of year purchase तो हम total profit हमें calculate करना है तो 60,000 प्लस 1,005,000 माइनस 20,000 प्लस 2,002,002,002,002,001 यह आप लोग calculate करिएगा, यह हो जाएगा 6,10,000 upon number of year कितना है 1, 2, 3, 4, 5 यह लिकेंगे 5 यह divide करदेंगे, यह हो जाएगा 1,22,000 अब हम goodwill calculate करेंगे goodwill is equal to 1,22,000 goodwill का formula होता है ना average profit into number of year purchase 1,22,002 आपके question में कितना year दिया हुए 3 year purchase दिया हुए यह लिकेंगे into 3 यह into करेंगे हो जाएगा 3,66,000 यह हो गया हमारा answer देखे 3,66,000 so students question number 6 भी हमने complete कर दिया next video में question number 7 करेंगे so if you like me video then please like, share and comment and do subscribe my channel thanks for watching